राव राम किसान भाईयो स्वागत है चैनल और्गेनिक फार्मर में मैं हूँ आपका किसान दोस नितिन काजला और जैसा के पिछली वीडियो में मैंने वादा किया था कि भीजों के बारे में भी हम भाईया जी से चर्चा करेंगे तो एक और छोटी सी वीडियो साथ के साथ बना लेते हैं भाई भाईया जी अक्सर ये बात देखी गई है या प्रमोट भी की गई है कि प्राकरति खेती या जैवी खेती में जो देशी भीज हैं वो अच्छा प्रभाव देते हैं उन्नत भीज अच्छा प्रभाव देते हैं अक्सर हाइब्रिड भी जो को थोड़ी तंग नजर से देखा जाता है कि इनकी पोशन मांग बहुत जादा होती है और इनके रिजल्ट उतने अच्छे नहीं निकल पाते लेकिन जैसे हम चर्चा कर रहे थे आपने अपने अनुभों से बताया कि ऐसा आपको नहीं लगा और आपने जो रिसर्च करके दिखाया उसके काजला साथ यह भी एक बहुत ही समय के आज समय की जूरत है इस पर चर्चा करने भी महतपन बिंदू था कि हम कौन सा बीज लें देखो जब हमने अरंब किया था नैच्रल फार्मिंग को तो हमने देसी बीजों से ही किया था मैं मानतू हूं देसी बीजों में पोशन सब से जाना होता है और मानों को स्वस्थ रखता है इसमें कोई नी संदे नहीं है लेकिन साथ ही हमें एक महतबन बात भी ध्याने रखनी होगी कि हमें अपने उभवतां की मांग को भी ध्यान में रखना होता है क्योंकि आसल में किसान की आये आपने उतपाद को बेचने से ही मिल हैं उससे किसान को डबल मार पड़ती है दूसरा बात कहीं देशी सीट्स में जैसे हमारी लोकी का साइज है वह इतना लंबा हो जाता है कि उपहोगता उसको पसंद नहीं करते हैं लेकिन मेरी प्राथमित इसी बात पर रहती है कि पहली सटैस्पेक्शन कस्टमर की होती है क्य क्योंकि जिस चेतर से मैं आता हूं यह हरित करांती का चेतर रहा यहां देसी सीड नाम की कोई चीज नहीं बची थी कुछ देसी सीड हमने दूसरे प्रांतों से लेकर यहां लगाए जैसे बंसी गयों है यह महारास्टर से सीड लेका है और इसको हम एक सफल खिसान बने बह किसम और इसका सवाद बड़ा जबरदस्त है तो यहां स्वाद जब टेस्ट की बात आती है तो मेरी स्लेक्षन देसी सीड पर ही रहती है लेकिन जैसे हम सबजी की बात करते हैं कुछ सबजियां समय के अनसार परिवार छोटे हुए तो महां कुछ चोटे साइज की सबजी क जिस परकार की है हम जब देशी भिंडी लगाते हैं तो कस्टमर उसको जाना पसंद नहीं करते हैं तो फिर हमने उसको पर हाइब्रीड पर चले हैं उसको चोटी-छोटी अलवाई अलवाई चाहिए होती है और दूसरा वात उसको हरी बिलकल रहे हैं जा डार्ग जाहिए तो में अगर हम 70-80 कॉंटल लेते थे तो इसमें हम 200 कॉंटल तक लेने में कामियाग हुए जब हम हाइब्रीड पे तो हमें उत्पादम भी देखना है और आपकी खेत में यदि वो सफलता से चल रही है तो आप क्यों न लगाएं तो आप हाइब्रीड पे भी जा सकते हैं लेकिन यदि आप अरंबिक किसान है पहले एक दो साल यदि आप चलते हैं तो में रिकमेंडेशन आज भी देशी करूंगा क्योंकि उसको थोड़ा पोस्न की जूरत कम पड़ती है लेकिन साथ ही यदि आपकी मिट्टी बलवान है आपकी मिट्टी का हूमस अच्छा बन चुका है आपका जैवी कारवन बहुत उंचे स्थर पर चला गया है तो आप हाइब्रीड से भी बहुत अच्छा पड़क्शन ले सकते हैं तीसरा कि एक चैलेंज था हमारे लिए कि हम जब भी फसल सबजियों की लगाया करते थे वो सीजनली क्रॉप ही लगा पाते थे तो साथियों इसमें हमें दोहरी मार पड़ती थी क्योंकि उसमयर सेनिक मंडी में एक डंपिंग आ जाती है कि मुल्य इतने गिर जाते हैं और इसमें हमें बहुत कुछ लेवर हाथ से भी करने पड़ती है तो हमारे कुछ खर्चे जाना भी होते थे लेकिन उस मंदे के दोर में प्राकिर सब्सक्राइब करते हैं तो उसका एक मेजर कारण वो हाइब्रीड सीड्स है देशी सीड उन समय पे उतना अच्छा वो नहीं करते नहीं पाते सार उनमें क्या दिक्कत आती है वो स्पेसल उसी जलवाई के लिए बढ़े होते हैं हाई टेंप्रेचर में वह अपना फूल ज उसमें ना मातरी होता है क्योंकि इसमें हम अवसक्ता से जाना खुराक देते नहीं और जब तक हम ज्यादा नहीं देते तो कीट आपके खेत पर आएंगे भी नहीं और जो आ भी जाते हैं दाएं बाएं से तो आज इतनी आप में साहम इसमें स्किल्ड हो चुके हैं कुन की हम प्राकिर्तिक कीट पर बंदन भी कर सकते हैं तो साथिए जब आप ऐसी ऐसी बाते सीख करेंगे लेकिन यहां मैं विसेश यही कहूंगा कि बीना सीखें आप हाइब्रीड पर ना जाए लेकिन सीखने के बाद आप की मिटी जबलवान हो जाती है आप हाइब्रीड कीजि लेकिन मैंने अपने पंजाब के किसानों के लिए जहां कंबैन हार्वेस्ट चलती है उनको बैड पे फसल की क्रॉफ कटिंग करनी होती है तो इस परकार का मेरा विचार आया क्योंकि हम उन लोगों के लिए भी काम करें कि जो आज के समय में उन पर लेवर की बहुत कम ही आ काम किया और आपको मैं जो भी उत्वादनाव की बार आएगा वो काम आएगा जाना आएगा वो आपको मैं जुरूर बताऊंगा जिससे उन किसानों को भी एक प्रणा मिले जिनके हां बुजूरूगी के काम करते हैं लेकिन उनके लिए मैंने मॉडल देना था उसके लिए तो आप अपने ही नुकसान नहीं करते हैं आप अपने राष्टर का भी नुकसान करते हैं और जब तक आप अपने राष्टर के चिंतन के लिए काम नहीं करते तो मैं उसको किसान नहीं मानता हूं क्योंकि राष्टर सरवापरी है राष्टर है तो हम होंगे यदि हमारा र जरूर आप देशी वीजों के साथ जाएं क्योंकि उनकी पोशन मांग कम होती है सुरू सुरू में रासाइनिक डलने की वजह से हमारी खेत की उतनी ताकत नहीं रहती है समय के साथ हम साल दो साल तीन साल में अपने खेत में वह ताकत ला पाते हैं तो फिर हम हाइब्रिड के उपर जरूर जा सकते हैं क्योंकि उत्पादन बहुत जरूरी है साथ ही साथ जो कस्टमर सैटिस्फेक्शन है वह बहुत जरूरी है कस्टमर को सुंदर सुंदर छोटा छोटा जैसे भहिया जी ने लोकी का उधारन दिया कि अगर हम नरेंदर शिवानी लोकी लगाएंगे दो लोगों का परिवार है तो उन्हें तो आधी किलो की ही लोकी चाहिए तो इस वज़े से छोटे वाले में और उसमें प्रोडक्शन भी आधी आधी कि लोगी बहुत सारी आएंगी इसमें पांचार आएंगी अगर बेल में तो हाइबिड सीड के साथ हम जा सकते हैं और लेकिन फिर वहीं बाता आती है कि सीक के समझ के जाना है काजला साब मैं थोड़ी सीओ और बात जोड़ देता हूं कि हम आने वाले समय के लिए एक आपको देसी सीड का स्लेक्सनम कर रहे हैं और आपको नस ब्राइब के एक अच्छी डेशी सीड मिलें क्योंकि हम नहीं चा है हाइब्रीड उत्पान देना ही छोड़ जाए हमारी पीडियों के लिए हमें कुछ न कुछ देसी जीन के बीज को विशनक्सित करना ही होगा और जब तक हमारे पास अच्छी अच्छे देसी सीड ना हो तो आप निरास नहों आप हाइब्रीड प्रियों कीजिए आपके अच्छा प्रोडक्शन मिलता है और उस पर भी बहुत लोगों का सोथ रिसर्च का काम है उनको भी बढ़ाई जो इस काम में लगे हुए है आप निरास कहीं से नहीं आप पर सीड देसी हो या हाइब्रीड हो उच्छ क्वाल्टिक हो उच्छ गुनवत्ता को यह महत्त पौ आपको यह नहीं लगुचप़।